हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं आलू प्याज का आटे से बना टेस्टी टेस्टी नाश्ता। तो उसके लिए मैंने आलू को पहले से धो के साफ़ कर लिया था और कद्दूकस करके पाँच मिनट के लिए पानी में छोड़ दिया था। अब हमने इसका पानी अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया, तीन चार हरी मिर्च, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, गरम मसाला, मिर्ची, कम या ज़्यादा जितना भी आपको अच्छा लगे उतना डाल सकते हैं, पिसा जीरा, साबुत जीरा, दो चम्मच हम आटा डाल लेते हैं, दो चम्मच बेसन ले लेते हैं। अगर कम लगेगा तो हम थोड़ा बाद में डाल लेते हैं। देखिए मुझे थोड़ा बेसन कम लग रहा है, एक डेढ़ चम्मच बेसन और डाल लेती हूँ। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। देखिए अब हमने ये मिला लिया है। अब हमारा तेल भी गर्म हो गया है, तो अब हम इसी तरीके से एक एक पकौड़ा डालते जाएंगे। कढ़ाई में जितने आए उतने डाल लिए थे मैंने और पकौड़े भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। प्लेट में पहले से मैंने पेपर रखा था। अब हम इसी तरीके से और पकौड़े डाल लेते हैं। सभी पकौड़ों को मैंने फ्राई कर लिया है। देखिए कितने अच्छे से तैयार होकर आए हैं, कलर भी कितना अच्छा लग रहा है। देखिए अब हमारे पकौड़े तैयार हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।